चलिए बनाते हैं weight loss chia seed pudding. तो करना क्या है, ये हमें दो चम्मच chia seeds ले लेने हैं। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इनको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और अभी हम इनको ढककर रख देंगे क्योंकि इनको थोड़ा सा फूलने में टाइम लगता है। तो अगर आपको शाम को बनानी है तो आप सुबह ही इनको भिगो दीजिए और अगर आपको सुबह में बनानी है तो आप फिर इन्हें रात में भिगो कर रख दीजिए। बहुत ही बढ़िया weight loss recipe है, तो आप इसे ब्रेकफास्ट या शाम की जो छोटी मोटी सी भूख होती है उसमें खा सकते हो। आपको पास से दिखाती हूँ, chia seeds कुछ इस तरीके के होते हैं। बस जब भी आप इनको बनाओ तो बस एक ही चीज़ ध्यान में रखनी होती है कि इनको अच्छी तरीके से भिगोना होता है। तो अभी हम लेंगे एक बड़ा बाउल, उसमें हम डालेंगे chia seeds. ये देखिए, ये बिल्कुल अच्छी तरीके से फूल चुके हैं, तो बाउल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अभी हम इसमें डालेंगे दूध। तो ये मैंने हल्का सा गर्म कर लिया है क्योंकि अभी हल्की हल्की सी ठंड होनी शुरू हो गई है। गर्मी में तो आप क्या है कि इसे ठंडे दूध से भी बना सकते हो और बनाकर थोड़ी देर के लिए फ्रिज में भी रख सकते हो, लेकिन अभी हल्का हल्का सा ठंडा सा मौसम हो गया तो अगर आप ठंडे दूध से बनाओगे तो आपकी फिर तबीयत ख़राब हो सकती है, इसलिए आप इसको हल्का सा गर्म दूध कर लीजिए। अभी हम डालेंगे बारीक कटे हुए बादाम, काजू, खरबूजे की गिरी और डालेंगे हम इसमें ये किशमिश। तो इन किशमिश को मैंने क्या किया है, जैसे ये लंबी वाली थी तो इसको बीच में से कट कर लिया है। तो इससे क्या होगा कि आपकी हर बाइट में फिर ये आएगी तो आपको फिर ये ऐसे फीका फीका दूध नहीं लगेगा, मीठा ही लगेगा। अभी हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ एप्पल और अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हनी। तो हमारी chia seed pudding recipe बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आप इसे सुबह मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में भी रिप्लेस कर सकते हो या फिर शाम को हम जैसे कि चाय के साथ नमकीन वगैरह खाते हैं तो उस की जगह आप फिर ये खा सकते हो। इस तरीके से आप अगर अपने खाने में चेंजेस करोगे तो धीरे धीरे आपका weight loss होना शुरू हो जाएगा। और देखो, दूसरा मैं आपको बताती हूँ कि जैसे weight loss करना होता है तो उसका मतलब ये नहीं होता है कि हमें भूखे रहना है, हमें बस अपने खाने में चेंजेस थोड़े करने होते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।